Homoeo reader के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर मिराज अंसारी आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो homeopathy जॉब से रिलेटेड है। तो आइए आज हम जानते हैं कि homeopathic job से रिलेटेड क्या नई अपडेट है जो आपको homeo reader के यूट्यूब चैनल पर आज दिखाई जाएगी। हमारा आपसे निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। और अगर हमारे चैनल से आप पहले से जुड़ चुके हैं तो हमारे चैनल पर कमेंट और लाइक करना न भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो homeopathy से जॉब से रिलेटेड अपडेट है वो क्या है, आइए शुरू करते हैं।
Homeo reader पर आज की जो अपडेट है वो है ट्रांसलेशनल स्वास्थ्य एवं प्रौद्योगिकी संस्थान health science and technology institute की एक रिक्रूटमेंट आई हुई है और उस रिक्रूटमेंट में हम अगर देखते हैं तो दो तरह की वैकेंसी है। पहला जो वैकेंसी है वो सीनियर रिसर्च एसोसिएट की एक पोस्ट है और दूसरा जो है क्लिनिकल रिसर्च एसोसिएट की पांच पोस्ट है। इन सभी पोस्ट के लिए बैचलर डिग्री मेडिकल साइंस में होना अनिवार्य है या मास्टर डिग्री या डिप्लोमा, जैसे कि एमबीबीएस हो गया, BDS, BHMS, BAMS, BPT health care से रिलेटेड है। इवन कि चार से पाँच साल का एक्सपीरियंस भी इसके लिए बहुत ही ज़रूरी माना गया है। अब आइए देखते हैं कि आखिर इस जॉब का क्राइटेरिया क्या है और इसमें क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड की गई हैं। तो सबसे पहले तो आइए जो पहला जॉब है, जॉब प्रोफाइल में आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो अब वो पहला जॉब जो है वो सीनियर रिसर्च एसोसिएट का है। नंबर आप जो पोस्ट है वो एक है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। और जनरली जो है पचहत्तर हज़ार रुपये तक इन इमोलुमेंट्स दिया जाएगा। एज जो है फोर्टी फाइव ईयर है और मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है यानी कि न्यूनतम अर्हता जो है medical bachelor medical bachelor in medical science होना चाहिए, यानी कि M B B S, B D S, B H M S, B M S, B P T health care में होना चाहिए। चार से पाँच साल का जो है आपको क्लिनिकल ट्रायल या मॉनिटरिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब इसके अलावा जो है दूसरी जो जॉब है वो है आपकी क्लिनिकल रिसर्च एसोसिएट की। इसकी जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो पाँच है और इसमें जो है सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक आपको सैलरी मिलेगी। एज जो है इसकी मैक्सिमम एज वो थर्टी फाइव ईयर है। मिनिमम जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो बैचलर इन मेडिकल साइंस में होना चाहिए, यानी कि M B B S, B D S, B H M S, B M S और बी पी टी को प्रीफर किया जाएगा। इसके अलावा इसमें तीन साल का जो है एक्सपीरियंस मांगा गया है। तीन साल का एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है इस जॉब में। अब उसके बाद जो है कि इसके बारे में और जो चीज़ें हैं वो जान लेते हैं कि इसकी अंतिम तिथि क्या है। तो जनरली इस तरह के जो दो तरह की पोस्ट आई है, इसकी अंतिम तिथि जो है वो 10 मार्च 2022 है और इसमें जो है शॉर्टलिस्ट स्टूडेंट को सिलेक्शन के लिए इंटरव्यू के प्रोसेस के बाद बुलाया जाएगा। ये तीन महीने से लेके एक साल तक की जॉब है और जनरली जो है ये बढ़ाई भी जा सकती है। अब इसके अलावा इसको ऑनलाइन अप्लाई करना है, जिसके लिए आपको अपनी सॉफ्ट कॉपी, जो भी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है, सिग्नेचर है, सब रखना होगा। सीवी क्वालिफिकेशन का, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस का बना के रखना होगा। Matriculation certificate, intermediate certificate, graduation एवं diploma certificate, post graduation certificate, PhD या एमडी एप्लीकेबल अगर है तो वो, और कास्ट सर्टिफिकेट जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा होना चाहिए अगर एप्लीकेबल है तो। प्रोसीजर के लिए ये है कि ऑनलाइन इसका वो होगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्वीकार किए जाएंगे। उस ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक जो है मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। इसमें जो unreserved OBC EWS candidate हैं उनसे दो सौ छत्तीस रुपये लिया जाएगा एप्लीकेशन अमाउंट का फ़ीस, और S T S C women और पी डब्ल्यू डी से एक सौ अठारह रुपये का फ़ीस लिया जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम आती है आपको फॉर्म भरने के दौरान तो स्क्रीन पर ये एक आ रहा है आपका personnel at the rate of T H S T I dot R E S dot in पर आप ईमेल करके इनसे जो है जवाब तलब कर सकते हैं। Homoeo Reader देखने का आप सभी लोगों का धन्यवाद। आपको homeo reader कैसा लगा हमें ज़रूर और ज़रूर बताएं, और साथ में हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर और ज़रूर सब्सक्राइब करिए। और अगर आपको कोई भी हमसे सवाल जवाब करना है या कुछ पूछना है तो आप मुझसे जो है जुड़ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपको जवाब ज़रूर दिया जाएगा। आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।